अयोध्या एक ऐसी नगरी जिसे आप सिटी अंडर कंस्ट्रक्शन कह सकते हैं, यानी कि वो शहर जिसका निर्माण अभी चल रहा है। पग पग पर आपको कुछ न कुछ होता हुआ नजर आ जाएगा। पर यह भी तो सही है कि अयोध्या की प्रतीक्षा बहुत लंबी चली है। क्योंकि मामला अदालतों में रहा, ये जिस नगरी को दुनिया की सबसे पवित्र नगरी माना गया उसे राजनीतिक तौर पर कोई छूने को तैयार नहीं था। लेकिन आज ऐसा लगता है कि वो सारी बेड़ियां टूट चुकी हैं।
पानी से नींव को नुकसान से बचाने के लिए रॉक फाउंडेशन तैयार की गई, लेकिन भूकंप का तो खतरा था और बिना लोहे या स्टील के इस्तेमाल के मंदिर का आधार कैसे तैयार होगा, ये भी सवाल था, क्योंकि मंदिर निर्माण समिति का संकल्प है कि मंदिर हजार साल तक सुरक्षित रहे। Central Building Research Institute Roorkee और Geophysical Study Government of India की नेशनल रिसर्च लैब हैदराबाद को ये सवाल भेजा गया कि मंदिर भूकंप से सुरक्षित कैसे रखा जाए। रिसर्च सेंटर्स ने मंदिर से पाँच सौ किलोमीटर दूरी तक के करीब पाँच सौ साल के भूकंप के रिकॉर्ड्स का अध्ययन किया। अधिकतम और न्यूनतम के अलावा दोगुनी तीव्रता के रिक्टर स्केल के भूकंप की स्टडी की और रिपोर्ट मंदिर निर्माण कमेटी के एक्सपर्ट्स को सौंपी। मंदिर निर्माण के दौरान किस तरफ कितना लोड रहेगा, कितना दबाव रहेगा, इसको लेकर कंप्यूटर पर पूरा अध्ययन किया गया और तब मंदिर के ढांचे को तैयार किया गया। मजबूती के लिहाज से भी वो तकनीक प्रयोग में लाई गई जिसमें लोहा या स्टील का एक अंश भी नहीं लगना था।
यहाँ जो मंदिर का निर्माण हो रहा है उसकी एक बहुत अद्भुत बात है, वो ये कि यहाँ लोहे या स्टील का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। प्राचीन तौर पर कभी भी इन धातुओं का प्रयोग नहीं किया गया। लोहे का प्रयोग इसलिए नहीं किया गया क्योंकि एक नकारात्मकता उससे जोड़ी जाती है। तो देखिए, शिलाओं में इस तरीके से ऐसे छेद किए जाते हैं और उसके बाद इन्हीं पत्थरों से उसका जुड़ाव बनाया जाता है। ये जब उसके भीतर डाला जाएगा तो ऊपर का जो निकला हिस्सा है वो इसके ऊपर जब दूसरे पत्थर को फिट किया जाएगा तो उसे जोड़ने का काम करेगी। न तो सीमेंट की आवश्यकता रहेगी, न लोहे की, न स्टील की, और उसके बावजूद एक ऐसा सशक्त ताकतवर निर्माण यहां रहेगा जो हजार साल से आगे भी यहां की का वैभव, यहां की विहंगम दृश्य को दुनिया के सामने रखेगा।
शिला में छेद करके उसे दूसरे पत्थर के साथ फंसाकर लगाना एक अद्भुत प्रयोग था, लेकिन मंदिर के लंबे समय के स्थायित्व और भूकंप जैसे खतरे से बचाने के लिए यही सबसे कारगर विधि तय हुई।
ये वहां पर इसका काम हो रहा है सर? ये
ये जो इसमें हमें दो आप देखेंगे होल्स जो किए हुए हैं, ये सीयर की का काम है।
हाँ जी
एक ब्लॉक के ऊपर जब दूसरे ब्लॉक को रखते हैं तो एक सीयर की इसमें रखा जाता है, सेम ग्रेनाइट मटेरियल का जो वो दिख रहा है वो इसको रखते हैं।
हाँ हाँ अच्छा, वो जो
इसके ऊपर से दूसरा वाला भी ब्लॉक इसमें आकर के इंस्टॉल हो जाता है, तो ये सीयर का काम करता है।
ये ये हाँ हाँ हाँ
दो, दो ब्लॉक को एक दूसरे से इंटैक्ट करके रखता है। वो
अच्छा, तो ये इसमें से जो निकल रहा है ब्लॉक है, तो इसके अंदर ये डाला जाता है और उसके ऊपर दूसरा जिसमें आप ये होल कर चुके।
ये ग्रेनाइट का ही ब्लॉक है जी। दूसरा स्टोन आकर के आकर के इसमें लग जाएगा, ताकि तो उसका जो इंस्टॉलेशन का जो पोजीशन है वो भी कंट्रोल होता है और ये काम करता है अपने सीयर का।
हाँ हम्म
जो फ्लेक्सरल लोड वगैरह कोई आए तो उसको रोकने के लिए भी ये अपना एक तो सेल्फ वेट से ही ये पूरा आ, ये अपनी जगह पे रहता है, ऊपर से ये सपोर्ट करता है।
हम्म हाँ,
पत्थरों को भी किसी मजबूत कड़ी की तरह फिट करना भी आसान नहीं था। अगर पारंपरिक तरीके से काम किया जाता तो कई बरस लग सकते थे। तो इस तरह बिना किसी धातु की मदद केवल पत्थरों से मंदिर का आधार तैयार हो रहा है। वैसे निर्माण में लोहा न उपयोग करने का एक कारण वैज्ञानिक था तो दूसरा आध्यात्मिक भी रहा।
तो लोहे का प्रयोग क्यों नहीं?
नहीं तो इसको हम स्टेबिलिटी, स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी एनालिसिस बोलते हैं इंजीनियरिंग में, ये इसका किया गया है।
जी जी जी
और लोहे का इस्तेमाल इसलिए नहीं है कि वास्तुशास्त्र के अनुसार लोहा एक निगेटिव धातु माना गया है।
हाँ हाँ ठीक है
जो यहाँ आने के बाद में जो वाइब्रेशन आपके मन में आनी चाहिए दर्शन के बाद में या दर्शन के समय, वो पॉजिटिव चीज़ें उसमें नहीं है।
जी, अच्छा, हाँ
अगर कॉपर का हम इस्तेमाल करते तो कॉपर को या सिल्वर को पॉजिटिव माना गया है।
हाँ ठीक है।
तो हमने इस मंदिर के कंस्ट्रक्शन में जो भी ये काम होंगे उसमें दो पत्थर के बीच में हमने कॉपर क्लिपिंग का प्लानिंग किया है और नीचे से लेके ऊपर तक कहीं भी यहाँ पे स्टील का इस्तेमाल नहीं होगा।
हम्म हम्म हम्म
मंदिर का पूरा नक्शा भी सामने था और हजार साल तक की सुरक्षा का फॉर्मूला भी। कारीगर जुटे और जय श्री राम के नारों के साथ मंदिर निर्माण कार्य ने तीव्र गति पकड़ ली।
यहाँ जो आप ध्वज को देख रहे हैं तो ये उसी स्थान से ऊपर उठ रही है और उसके साथ ये अहम है देखना कि ये जो कॉपर का पाइप है ये बिल्कुल नीचे जा रहा है, धरती के नीचे, और जब भी यहाँ पर गर्भगृह में पूजा अर्चना होगी और श्री राम के पूजा के लिए वहां पर अर्पण किया जाएगा चीजों को, तो सीधे वहां से होते हुए वो बिल्कुल उस नींव में उसी जगह पर जाकर वहीं पर अर्पित होने वाले हैं।
देखने में ये कॉपर यानी तांबे का पाइप किसी साधारण निर्माण का कोई वैकल्पिक हिस्सा लग सकता है, लेकिन ये लगा है गर्भगृह में ठीक वैसे जैसे जन्म लेने वाले शिशु और मां के बीच जुड़ाव होता है एक नाल से। धर्म, कर्म और आस्था के मर्म का संगम है श्री रामलला का मंदिर। हर कदम पर यह सोच कि कुछ गलत न हो जाए, हर तैयारी में ये तैयारी की कोई विधि न छूट जाए। मंदिर का गर्भगृह एक आकार की तरफ बढ़ चला है।
आपको श्री राम मंदिर के निर्माण में आस्था और विज्ञान का अद्भुत संगम नजर आएगा। यहाँ पर जिस तरह की चुनौतियां पेश आईं जब से नींव डलने की शुरुआत हुई है, उसकी कहानी अपने आप में किसी चमत्कार से कम नहीं है। किस तरीके से वो परिवर्तन होते रहे, लेकिन उसके बावजूद समय से कुछ पहले ही चल रहा है निर्माण।
दिसंबर दो हज़ार तेईस वो समय रेखा है जिसके बाद संभवतः श्री राम लला के दर्शनों के लिए गर्भगृह के द्वार खुल जाएंगे और लाखों लोग प्रतिदिन अपने आराध्य के आंगन में श्रद्धा सुमन अर्पण करने के लिए उपस्थित हो सकेंगे। भगवान श्री राम का जन्म रामनवमी को दोपहर बारह बजकर पांच मिनट पर हुआ बताया जाता है। अब जब उनके जन्मस्थान का विश्व में इकलौता मंदिर बन रहा है तो शिल्पकारों ने जन्म की इस घड़ी को श्रद्धालुओं के मन पर हमेशा अंकित करने का प्रावधान तैयार किया है। जिस घड़ी श्री राम जन्मावतार हुआ उस घड़ी स्वयं सूर्य प्रतिदिन उनका अभिषेक किया करेंगे। जो तय हुआ था वो मंदिर निर्माण में होना तय है, जो वचन दिया गया था वो मंदिर निर्माण का संकल्प है और धीरे धीरे वो संकल्प पूरा हो रहा है।
विरासत का ही सम्मान है अयोध्या में भगवान श्री राम के भव्य मंदिर के निर्माण का एक कार्यक्रम। हर व्यक्ति जानता है कि आज अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि पर पांच सौ वर्षों के इंतजार के बाद भगवान श्री राम के भव्य मंदिर के कार्यक्रम को आगे बढ़ाने के लिए जिस संकल्प की आवश्यकता थी वह संकल्प आज साकार हुआ है।
मंदिर निर्माण की कीर्ति अभी से विश्व भर में चर्चित है। दूर से ही दिख जाने वाली धर्म ध्वजा ये विश्वास दिलाने लगी है कि वो मंदिर जिसके लिए पीढ़ियों से प्रतीक्षा की गई वो प्रतिदिन नया आकार ले रहा है।